नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. 22, 23 और 24 तारीख को russia के कजान में brics को ऑर्गेनाइज किया जाता है और एज पर रशियन मीडिया इसमें टोटल 36 कंट्रीज के हेड ऑफ स्टेट पार्टिसिपेट करते हैं। जियोपॉलिटिक्स कुछ ऐसा ही होता है जहां पे हर देश के कुछ अपने इंटरेस्ट होते हैं। साल 2024 का brics समिट को ऑर्गेनाइज करके russia भी एक मैसेज भेजता है उन सभी देशों को जिनके संबंध उसके साथ अच्छे नहीं हैं। वहीं पे अगर हम बात करें भारत और चाइना के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ये हमारे लिए भी काफ़ी इम्पोर्टेंट था, जहां पे भारत के प्रधानमंत्री यानी कि हमारे मिस्टर मोदी जी और xi jinping ऑलमोस्ट पाँच सालों के बाद मिलने वाले थे और brics समिट में पार्टिसिपेट करने के लगभग 24 घंटे पहले भारत और चाइना के बीच में एक डिसएंगेजमेंट का प्रोसेस जो था वो ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं कि वो बहुत हद तक कंप्लीट हो गया। जैसा कि हमें मालूम है कि साल 2020 के जून के महीने में गालवान में इंडियन ट्रूप्स और चाइनीज ट्रूप्स के बीच में एक बहुत ही मैसिव वायलेंट क्लैश होते हैं, जिसमें हमारे 20 जवान वीर गति को प्राप्त होते हैं और कुछ हमारे जवान इंजर्ड होते हैं। वहीं पे अगर चाइना के बारे में बात करें तो इन्होंने अब तक ये ऑफिशियली डिस्क्लोज नहीं किया है कि उस वायलेंट क्लैश में इनके कितने लोग मारे गए थे। साल 2020 से भारत और चाइना के बीच में जो संबंध थे वो बहुत ख़राब हो गए थे और उस संबंध को सुधारने के लिए लगभग 60 से लेकर 70 अलग-अलग कैपेसिटी में मीटिंग्स किए गए और पॉसिबली हर तरीके का जो डिप्लोमेटिक प्रोसेस होता है उससे भारत और चाइना गुजरा। साल 2020 में जब भारत और चाइना के फोर्सेस के बीच में गालवान में क्लैश होता है तो उसके बाद बहुत सारे एरियाज़ में जो पेट्रोलिंग होता है उसे रोक दिया जाता है और लगभग लगभग साढ़े चार पाँच साल का समय लग गया इस डिस्प्यूट को या इस डिसएंगेजमेंट को रिजॉल्व करने के लिए। एक तरफ से ये न्यूज़ काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ है कि ओवरऑल हमें डायलॉग और डिप्लोमेसी का सहारा लेके हम जो डिसएंगेजमेंट का प्रोसेस था उसको किए, लेकिन वहीं दूसरी तरफ कुछ ऐसे भी एनालिस्ट हैं जिनकी अच्छी समझ है भारत और चाइना के रिलेशन को लेके। उनका ये मानना है कि चाइना पहले भी एक बहुत बड़ा धोखेबाज देश था, चाइना आज भी एक बहुत बड़ा धोखेबाज देश है। जो भी उसके द्वारा एक्शन लिए गए हैं, यानी कि जो डिसएंगेजमेंट प्रोसेस को फुलफिल किया गया है या इसमें एक काफ़ी पॉजिटिव तरीके से स्टेप लिया गया है, इसके पीछे ये भी हो सकता है कि चाइना फ़िलहाल उस मूड या उस कंडीशन में नहीं है जहाँ पे वो भारत के साथ और भी मतलब दुश्मनी को मोड़े या किसी भी तरीके से जो रिश्ते हैं उसको ख़राब करे। जैसा कि हमें पता है कि चाइना और यूएस के बीच में बहुत हद तक जो ट्रेड वॉर है वो चल रहा और आज के डेट में जो चाइना है उसका जो नज़र है वो बहुत हद तक ताइवान के ऊपर है। और एक जो और एक और उससे भी शायद इम्पोर्टेंट चीज़ वो ये है कि जब भी दो न्यूक्लियर पावर देश होते हैं तो वो कभी भी एक लिमिट के बाद जाके अपने रिश्ते को ख़राब वो नहीं करना चाहते हैं। और वैसे भी कोई भी देश अपने डिफेंस रिलेटेड या बॉर्डर से संबंधित जो जानकारी है उसको एक लिमिट के बाद शेयर नहीं करता है। तो जो डिसएंगेजमेंट का प्रोसेस हुआ है इसमें ये कहा गया है कि साल 2020 के अप्रैल के महीने तक चाइनीज़ ट्रूप्स जिन सब एरियाज़ में वो पेट्रोलिंग कर रहे थे वो उन्हीं सब एरियाज़ में पेट्रोलिंग करेंगे और साथ में भारत के जो ट्रूप्स थे वो जिन सब एरियाज़ में पेट्रोलिंग कर रहे हैं उन्हीं सब एरियाज़ में पेट्रोलिंग करेंगे। और साथ में इन सब एरियाज़ में जो पेट्रोलिंग करने के जो टर्म्स कंडीशन पहले सेट हो रखे थे उन्हीं सब टर्म्स कंडीशन को फॉलो किया जाएगा। जहां तक बात किया जाए भारत और चाइना के डिसएंगेजमेंट के बारे में तो ये स्टेप अपने आप में काफ़ी अच्छा है, लेकिन साथ में हमें एक बात का और ध्यान देना चाहिए कि इस चीज़ को हमें काफ़ी ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के नहीं दिखाना चाहिए। इसके पीछे का जो सिंपल रीज़न है वो ये है कि अगर भारत और चाइना के बीच में लगभग साढ़े चार पाँच सालों तक अगर रिलेशन ख़राब था तो इसके पीछे प्रेसिडेंट xi jinping का बिना अग्रीमेंट का ऐसा हो ही नहीं सकता। कहने का मतलब है कि इस पूरे प्रोसेस में कम से कम तो 60 से लेकर 70 राउंड्स ऑफ मीटिंग्स वगैरह हुए और अलग-अलग कैपेसिटी में। तो अगर उतने दिनों तक अगर मीटिंग होता रहा और चाइनीज़ प्रेसिडेंट नहीं माने या चाइना नहीं माना तो ये बिना xi jinping के अप्रूवल के हो ही नहीं सकता। जहां तक बात किया जाए अपने pm modi और प्रेसिडेंट शी के बारे में, तो दोनों का कुछ अपने बहुत ही कॉमन पॉइंट्स थे जहां पे किसी भी तरीके से भारत और चाइना इस बात पे वो अग्री करते हैं कि जितना ज़्यादा कम्युनिकेशन होगा, जितना ज़्यादा जो डायलॉग का लाइंस खुले रहेंगे, उतना ही ज़्यादा अच्छा रहेगा भारत और चाइना दोनों के लिए। और उसके बाद जिस तरीके से brics को ऑलमोस्ट सभी वेस्टर्न कंट्रीज़ एक नेगेटिव के तरीके से देखते हैं, तो ये भी इम्पोर्टेंट हो जाता है चाइना, भारत, russia के लिए कि किसी भी तरीके से कोई भी इम्प्रेशन ऐसा ना दिखाएं जिससे कि वेस्टर्न कंट्रीज़ को ये लगे कि ये एक कमज़ोर ग्रुप है। जहां तक बात किया जाए अपने pm modi का, तो इन्होंने बहुत ही स्पेसिफिक शब्दों का इस्तेमाल किया और कहा कि जब तक देशों के बीच में mutual trust ना हो या mutual respect ना हो, तब तक दो देशों के बीच में जो संबंध है वो अच्छे नहीं हो सकते। और जिस तरीके से चाइना ज़बरदस्ती के इंडियन टेरिटरी में घुसा, यहाँ से कहीं ना कहीं जो mutual trust था वो काफ़ी हद तक ब्रेक होता हुआ दिखा। तो इन्हीं सब कुछ मुद्दों के ऊपर pm modi बहुत ही स्पेसिफिक तरीके से हाईलाइट किए। और जहां तक बात किया जाए कि आखिर में प्रेसिडेंट शी ने क्या कहा, तो प्रेसिडेंट शी ने वही कहा जो उनसे ऑलमोस्ट एक्सपेक्टेड था, या आप इसको ऐसा समझ ले कि वो हमारे pm modi के हाँ में हाँ मिलाएं, जहां पे वो बहुत ही स्पेसिफिक तरीके से कहते हैं कि भारत और चाइना दोनों एक एंशिएंट सिविलाइजेशन है और जिस तरीके से चाइना और भारत मिल रहे हैं इसको पूरे दुनिया काफ़ी क्लोज तरीके से मॉनिटर कर रहे हैं, जो कि एक बहुत हद तक सच्ची बात है।
और उसके बाद जिस तरीके से भारत और चाइना के बीच में एक पॉजिटिव तरीके से डिसइंगेजमेंट प्रोसेस आगे बढ़ रहा है, इसके लिए भी बहुत ही स्पेसिफिक टीम को अलाइन या असाइन किया गया है, जो काफ़ी डेडिकेटेड तरीके से इस बात के ऊपर फोकस करेंगे कि जल्द से जल्द उन सभी मुद्दों को मुद्दों को डिसएंगेज या जो भी डिस्प्यूट्स वगैरह हैं उसको रिजॉल्व किया जाए। लेकिन साथ में एक बात का हमें और भी ध्यान देना है कि हमें चाइना के ऊपर अधिक भरोसा नहीं करना है। कोई भी मीटिंग में होता है तो वहाँ के जो हेड ऑफ स्टेट होते हैं वो ऐसे ही मीठी मीठी बातें करते हैं। इसी महीने के तेरह तारीख को चाइनीज़ चाइनीज़ नेवी अपने एक शिप को डॉक करते हैं बांग्लादेश में, क्योंकि जो कंडीशन हो रखा है बांग्लादेश का वो हम सभी के सामने है और चाइना बहुत ही एक्सपर्ट है अपने जो भी उनके शिप्स वगैरह होते हैं वहाँ पे वो जासूसी जासूस जासूसी करने वाले जो उनके इक्विपमेंट्स वगैरह होते हैं उसको वहाँ पे वो लगाते हैं। और जहाँ तक बात किया जाए मालदीव्स और श्रीलंका के बारे में, तो इनका जो ज्योग्राफिकल लोकेशन है इसी वजह से इनको भारत और चाइना के तरफ से इतने बढ़ चढ़ कर भाव मिलते हैं। और ये कोई पहली बार नहीं हुआ कि जो चाइनीज़ नेवी है रिसर्च के नाम पे या एक डिसगाइज फॉर्म में वो अपने जो स्पाइंग के जो इक्विपमेंट्स वगैरह होते हैं उसको इसी तरीके से वो इन सब देशों के आसपास वो ला के रखते हैं। और उनका जो क्लेम होता है वो बस क्लेम यही होता है कि उन सब एरियाज़ को वो स्टडी करेंगे, लेकिन स्टडी करने के नाम पे वो उन सब एरियाज़ को स्पाइंग करते हैं, उन सब एरियाज़ के बारे में डेटा इकट्ठा करते हैं ताकि उन सब एरियाज़ के ऊपर अगर कल को भारत और चाइना के बीच में किसी भी तरीके से अगर विवाद बढ़ता है तो इन सब एरियाज़ में भारत क्या करेगा कि जो चाइनीज़ शिप रहेगा उसको रोक सकता है। तो बहुत एक फ्यूचरिस्टिक अप्रोच रहता है चाइना का, जहाँ पे वो उन सब एरियाज़ को कॉन्टिन्यूस तरीके से वो स्टडी करता रहता है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.